औरेया करमचारी शिक्षक शहियोग तुमोर्जा उतर प्रदेश के प्रांतिय नेतित्व के आवाहन पर पुरानी पैंशन बहाली वेतन वी संगती दूर करने सम्विता एवं आउट्सोर्स इंकरमचारियों की सेवा नियमवाली प्राख्या पितकर ने समेट 12 सूत्रिय मांगो को लेकर जन्पर शाखा औरेया के सहियोजग डॉक्टर श्याम नरेश दूबे के नेतित्र में विशाल मशाल जूरूस जिलाया सहियोग चिकित्सा से जिलाधिकारी आवास तक निकाला गया जुलूस के बाद जिलाधिकारी के माध्य से मानिय मुख्य मंत्री को ग्यापन भेजा गया कारेक्रम में करमचारियों को सम्मूदित करते हुए करमचारी शिक्षक शयोक्तु मोर्चा औरया के सयोजक डॉक्टर श्याम नरेश दूबे ने कहा कि करमचारियों की मांगो पर सरकार के उदासीन रवेया के कारण प्रिदेश के करमचारियों शिक्षक अंदोलन के लिए ब कि सफल बनाएंगे और लोगतंत्र में अंदौलन ही एकमात रास्ता होता है जब सरकारें निरंकुस हो जाती है सरकारें कर्मकारियों की समस्याहिएं के प्रत उदासीन हो जाती है तो कर्मCHARियों को तो मजबूरन और दोलन का रास्ता अपनाना पड़ता है विगत कई बर्सों से ये माये लंबित है उसके बाद भी सरकार उसका कोई संग्यान नहीं ले रही है उस पर कोई रेक्सन नहीं कर रही है इसलिए मजबूरी में प्रदेश नेतुत्त ने अंदोलन का फैसला लिया है इसके पहले छेतरी जिन्पिद्रियों के माध्यम से तमाम ग्यापन भिजवाएगे सरकार के पास आज मसाल जुलूस का आयोजन किया गया है इसके बाद भी अगर कुछ नहीं होता है तो आगामी 9 दिसम्मर को पूरे प्रदेश में संपूर कारवन्दी की गोस्तना की जाएगी उत्तर प्रदेश सरकार उत्तर प्रदेश सासन का होगा इसलिए हम फिर अपील कर रहे हैं उत्तर प्रदेश सरकार से कि कर्मचारियों की जाएग समस्याओं को लेके वो गंभीरों उस पे तत्काल को निड़े किये जाए ताकि कर्मचारियों को सड़कों पर उतरने के लिए मजबूर ना होना पड़े एक बार पुना आप सब लोग बढ़ाई के पात रहें आपको बहुत बहुत धन्वाद और अंदोलों किसी तरीके सफल बनाते रहे हैं धन्वाद इंकलाब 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 इंकल अबादिल लादिन लादिनु लादिन लादिनक